Welcome to our channel. आइए जानते हैं हिमाचल से जुड़ी हुई कुछ बड़ी खबरों के बारे में। हिमाचल की ब्रेकिंग न्यूज़, रोजगार समाचार, कोरोना, मौसम और राजनीति से जुड़ी सभी खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आप लोग टेंथ पास हैं तो पैरा कुक और पैरा हेल्पर की वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। टोटल फिफ्टी वैकेंसीज यहाँ भरी जाएंगी। तो मंडी डिवीज़न नंबर टू में वैकेंसीज भरी जाएंगी। Karsog division, Gohar division, Sundernagar division, Siraj division, Nerchowk division और थेलाउट डिवीज़न में। टेंथ पास कैंडिडेट हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। पैरा कुक के लिए सैलरी नौ हज़ार और पैरा हेल्पर के लिए सैलरी पाँच हज़ार पाँच सौ रखी गई है। इकतीस अक्टूबर से पहले ऑफलाइन आप इन वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। पैरा कुक के लिए क्वालिफिकेशन टेंथ पास, साथ में छः महीने का एक फूड एंड न्यूट्रिशन का डिप्लोमा मांगा गया है। बाकी कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे आप इस स्क्रीनशॉट के माध्यम से भी चेक कर सकते हैं। दस नंबर की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आप लोगों की होगी और उसी के अनुसार आप लोगों का चयन होगा। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के द्वारा पीएन और चौकीदार की सात वैकेंसी के लिए जो है वो आवेदन मांगे गए थे। अब इनका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। पंद्रह कैंडिडेट्स का यहाँ पर चयन किया गया है। कैंडिडेट्स की डॉक्यूमेंट इवैल्यूएशन 16 सितंबर को की गई थी। तो यहाँ से आप लोग सिलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट देख सकते हैं। जिन कैंडिडेट्स का चयन हुआ उनके लिए बहुत बहुत बधाई। हिमाचल प्रदेश में जिला परिषद शिमला में पंचायत सचिव के रिक्त पदों की सीधी भर्ती द्वारा हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला द्वारा आयोजित लिखित परीक्षा और आयोजित लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का हिमाचल प्रदेश तकनीकी शिक्षा बोर्ड धर्मशाला द्वारा आयोजित टाइपिंग टेस्ट में जो रिजल्ट है उसको घोषित कर दिया गया है। तो सिलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट आप लोग स्क्रीनशॉट के माध्यम से देख सकते हैं। जिन कैंडिडेट्स का यहाँ चयन हुआ है उन लोगों को बहुत बहुत बधाई। टाइपिंग टेस्ट के बाद इन कैंडिडेट्स का डॉक्यूमेंट इवैल्यूएशन हो चुका है और फाइनल सिलेक्शन इन कैंडिडेट्स को दी गई है। हिमाचल प्रदेश में लेखा परीक्षा विभाग में अनुबंध के आधार पर कनिष्ठ लेखा प्रशिक्षक की वैकेंसियां भरी जाएंगी। टोटल दो वैकेंसियां यहाँ भरी जाने वाली हैं। सैलरी इन वैकेंसी के लिए आपको तेईस हज़ार दी जाएगी। दिव्यांग कैटेगरी के लिए वैकेंसी रखी गई है और आप लोगों को 20 अक्टूबर से पहले इन वैकेंसी के लिए आवेदन करना है। और आप लोगों के डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो हिमाचल प्रदेश राज्य लेखा परीक्षा विभाग block number thirty eight S D S complex Kusumpti में पहुंचने चाहिए। सिर्फ हैंडीकैप्ड कैंडिडेट इन वैकेंसी के लिए भर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए L A D dot H P dot G O V dot in को आप लोग विजिट कर सकते हैं। पार्ट टाइम मल्टीटास्क वर्करों की स्कूलों में नियुक्तियां हो चुकी हैं, तो पार्ट टाइम मल्टीटास्क वर्करों को सैलरी कौन देगा? तो यहाँ पर एक नोटिफिकेशन जारी की गई है डिपार्टमेंट ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन के द्वारा, जिसमें ये बताया गया है कि जिस अकाउंट से पार्ट टाइम वाटर कैरियर को सैलरी दी जाती है उसी अकाउंट से पार्ट टाइम मल्टीटास्क वर्कर को भी सैलरी दी जाएगी। तो जो भी आउटसोर्सिंग एजेंसी पार्ट टाइम जो कैरियर हैं, वाटर कैरियर हैं, उनको सैलरी दे रही है, वही जो एजेंसी है वो पार्ट टाइम मल्टीटास्क वर्कर को भी सैलरी देगी। अगर आप लोगों की कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन के माध्यम से जरूर पूछें। Show support, like, share, subscribe.
दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में NTT भर्ती को Himachal Pradesh state electronic development corporation करेगा। ये एक आउटसोर्सिंग एजेंसी को हायर करेगा और ये आउटसोर्सिंग एजेंसी ही NTT कैंडिडेट्स के लिए भर्ती करेगी। अभी NTT भर्ती के लिए सरकार के द्वारा कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं की गई है। जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी तभी टर्म्स एंड कंडीशंस का पता लग पाएगा। अगर सरकार इस भर्ती को चुनाव से पहले शुरू कराए तो ये एक बहुत बढ़िया कदम रहेगा, क्योंकि NTT डिग्री धारक काफ़ी लंबे समय से इस भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। आप लोगों की इस भर्ती के बारे में क्या राय है, कमेंट सेक्शन के माध्यम से जरूर बताएं। पूर्व सैनिक बनेंगे कांस्टेबल और ड्राइवर, हमीरपुर में 10 को होंगे साक्षात्कार। हमीरपुर रोजगार कक्ष में 10 अक्टूबर को सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक इंटरव्यू का आयोजन किया जाएगा। जिला स्तर से योग्य पूर्व सैनिकों को बुलाया गया है। साक्षात्कार में भाग लेने के लिए कट ऑफ डेट 31 अक्टूबर 2019 से 31 अक्टूबर 2021 तक निर्धारित की गई है। हिमाचल प्रदेश सरकारी कर्मचारियों को डीए और एरियर की किस्त जो है वो समय पर नहीं मिल पाई। इसका कारण है कि जो ऑफिसेज हैं इनमें स्टाफ की कमी है और बिल भी समय पर नहीं बन पाए हैं। दोस्तों, जो शिक्षित बेरोजगार युवा हैं उन्होंने सरकार से आवेदन किया है कि TGT PGT की वैकेंसी को जो है वो कमीशन के माध्यम से भरा जाए। JBT कमीशन आ गया है लेकिन TGT PGT के लिए कमीशन नहीं आया है। तो इस महीने होने वाली कैबिनेट मीटिंग में उन्होंने कहा है कि सरकार इसके ऊपर विचार करे और TGT PGT का कमीशन निकाले। Show support, like, share, subscribe to our channel for more videos. Thanks for watching.